इस बीच एक बड़ी खबर अलीगड से है जहां AMU के प्रोफेसर का पाकिस्तान प्रेम नसराया है VC की परमीशन के बिना पॉँचे पाकिस्तान किलर्क सस्पेंड कर दे गए है प्रोफेसर के खिलाब जाज के आदेश दे गए है पूर्व मंत्री ठाकुर अगुराग सिंग ने केंद्र से की है जाज की मांग EMU प्रिशासन पर लगाया है मामले को दबाने का रोप अलिगर मुस्लिम युनिवर्सिटी के प्रोफेसर का पाकिस्तान प्रेम जागा है अरेबियन वेभाग के प्रोफेसर अबू सूफ्यान वाइस चांसलर की बिना लिखित अनुमती के ही पाकिस्तान पहुँच गए जानकारी होने पर वाइस चांसलर ने किलर्ख को सस्पेंड कर दिया है और प्रोफेसर को कारण बताव नोटिस ज्वारी किया गया है साथी वाइस चांसलर ने विभागे जाज के बाद कारवाई करने की बात कही वहें इस मामले पर पूर्व मंत्री ठाकोर अगुराग सिंग्ने के निसरकार से मांगती है कि प्रोफेसर की कहनता से जाज की जाए साथी उन्होंने एम्यू प्रिशासन पर मामले को दवाने का भी आरोप लगाया एक क्लेटिकल इस्टाफ जिनका नाम हस्मत है उनको सस्पेंट किया गया है उनके खलाब कारवाई की गई है जो वज़े हमें मालूम है उसकी बता रहे हैं कि कुछ जो प्रोसीजरल लैपस होते हैं वो हैं उनके पार्ट पे जो फालू करना चाहिए उन्होंने नहीं फालू किया इस वज़ा से उनके खलाफ कारवाई हुई है और वो सस्पेंट हो गए है अलिगण मुसलिम यन्योवस्टी के एक प्रोफिसर का पाकिस्तान प्रेम इसकदर जागा वाई चांसलर की बिनानुमति के ही प्रोफिसर पाकिस्तान चले गए अलांकि पूरे मामले को गंबीरता से लेते हुए वाई चांचलर तारिक मंसूर ने किलर को सस्पेंड कर दिया है अब बड़ा सवाल यह उड़ता है कि आगर प्रोफेसर के खिलाब कारवाई कब तक अलीगर से जी मीडिया के लिए प्रमोध गुमार तो पहले भी कई बार एम्यू सुर्ख्यों में रही है लेकिन बिना परमीचन के ही पहुंच गए यहां पर पाकिस्तान जिसको लेकर लेकित अनुमती के बिना ही वो पाकिस्तान पहुंच गए थी और अब एम्यू प्रश्रासन पर इस मामले को दबाने के आरोप लग रहे है खाहिए भाहिए पहुंच टॉछ लiałem के खिर लेकिन